Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैनिफेस्टेशन के एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज के बारे में। ये स्टेज है जब आप अपनी विश के लिए हर टेक्निक अप्लाई कर चुके हो, सारे प्रोसेस को डन कर चुके हो, तब आप अपनी विश का इंतज़ार कर रहे हो। कब वो दिन आएगा, कब वो डिवाइन टाइमिंग आएगा जब आपकी विश आपके हाथों में होगी, आपकी लाइफ में होगी, इस रियलिटी में होगी। इस स्टेज पे आप हो, वेट कर रहे हो, इंतज़ार कर रहे हो, let go कर चुके हो और समझ में नहीं आ रहा है कि अब तो कोई टेक्निक नहीं बची है इसे अप्लाई करने के लिए, अपनी विश को जल्दी मैनिफेस्ट करने के लिए, तो अब मैं क्या करूं। अगर आप अपनी विश को मैनिफेस्ट करने के लिए इस स्टेज में हो ना, तो आज मैं आपके साथ एक बहुत खूबसूरत सी ट्रिक शेयर करने वाली हूँ। इस ट्रिक से आप अपनी एक के बाद एक बहुत सारी विश को मैनिफेस्ट कर सकते हो। सबसे पहले हम एक इंपॉर्टेंट बात समझ लेते हैं कि आप अपनी विश के लिए जाने अनजाने इंतज़ार कर रहे हो और इंतज़ार में, वेट करने में आप अपना फोकस दे रहे हो, और जब आप अपना फोकस उस तरफ दे रहे हो ना, तो वहाँ कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत नेगेटिविटी है। कैसे ये नेगेटिविटी आई है? क्योंकि आप वेट कर रहे हो, इंतज़ार कर रहे हो, आपके पास आपकी लाइफ में वो चीज़ें अभी है नहीं, आपका फोकस वहाँ जा रहा है, हल्का फुल्का ध्यान वहाँ चले ही जा रहा है। Let go करने के बावजूद भी आपकी विश आपके दिमाग में आ ही जाती है। जब ये चीज़ें हो रही है ना, तो आपको एक बात समझने की ज़रूरत है कि आपने इतना पावरफुल ये प्रोसेस को डन किया, अब बिल्कुल फाइनल आखिरी कदम कुछ बचे हैं, तब आपको बहुत सावधानी से इस पूरे प्रोसेस को बहुत स्मूथली कंप्लीट करना है। अब ये कंप्लीट नहीं हुआ, अभी कंप्लीट आपको करना है। अगर आप पूरे दिन थोड़े बहुत टाइम भी सोचते रहोगे, वेट करते रहोगे, इंतजार करते रहोगे ना, तो वहां आप नहीं भी जाके थोड़ी बहुत नेगेटिविटी दे रहे हो, और जहां नेगेटिविटी होती है वहां ये लॉ वर्क नहीं करता है। साफ साफ बता दूं, जहां नेगेटिविटी होती है वहां ये लॉ वर्क नहीं करता है। लॉ रुका रहता है, आपकी विश रुकी रहती है आपके पास आपकी लाइफ में आने के लिए। तो ये चीज़ें अगर आपके साथ हो रही हैं तो आपको सबसे पहले अपना फोकस कहीं और शिफ्ट करना है, और शिफ्ट करने के लिए अपना फोकस, अपनी पूरी एनर्जी, अपनी पूरी जो वाइब्रेशन है ना, वो चीज़ें अलग एक दूसरी जगह में शिफ्ट करने के लिए आपको मैं दो इंपॉर्टेंट चीज़ें आज बता रही हूँ। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज़, आप अपने आप से एक सवाल पूछो कि इस विश को मैनिफेस्ट करने के अलावा जब ये चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी, मेरी लाइफ में आ जाएगी, तो इसके बाद मैं कौन सी ऐसी दूसरी विश को मैनिफेस्ट करूँगा। जब आपके दिल से आपके पास ये आंसर आ जाए तो सारा प्रोसेस जो आपने पहले वाली विश के लिए लगाया था ना, अब आप ये सेकंड वाली विश के लिए लगाओ। और पहले वाली विश से सेकंड वाली विश में जाने के लिए आप कम से कम 10 दिन का गैप रखिए।
दस दिन का गैप रखने से क्या होगा ना, आप एकदम फ्रेश माइंड से इस दूसरी वाली विश के लिए प्रोसेस को स्टार्ट करोगे। और जब आप इस दूसरी वाली विश के लिए इस प्रोसेस को स्टार्ट करोगे ना, तो सडनली आपकी वाइब्रेशन और एनर्जी ना दूसरी तरफ शिफ्ट होगी। आप उस पहले वाली विश को डन करने के बावजूद पूरी तरह स्पेस दोगे ताकि वो आपकी लाइफ में खिंच के चले आए। कभी देखा है हम जिस चीज़ को ज़्यादा पकड़ते हैं, होल्ड करने की कोशिश करते हैं, ज़्यादा चाहते हैं कि वो इसी टाइम पे हो, उसी विश में बहुत लेट लगती है। अगर आप वेट कर रहे हो, इंतज़ार कर रहे हो, रुके हुए हो, वहीं एक जगह अटके हुए हो, तो आपको ज़रूरत है किसी दूसरी विश को मैनिफेस्ट करने के लिए, पूरा अपना फोकस कहीं और शिफ्ट करने के लिए। और जैसे ही आपका फोकस और आपकी पूरी एनर्जी दूसरी विश के लिए शिफ्ट होगी ना, वैसे ही आपकी पहले वाली विश दौड़ दौड़ के आपकी लाइफ में फट से मैनिफेस्ट हो जाएगी, तुरंत मैनिफेस्ट हो जाएगी। अगर आप अपने आप से दूसरी विश ऐसी कोई नहीं जगा पा रहे हो, दिल से ऐसी कोई इच्छा नहीं हो रही है, तो एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, पूरा ध्यान ना अपनी बॉडी पे लगा दो, अपनी बॉडी की अच्छी शेप करने पे लगा दो, अपनी बॉडी को परफेक्ट शेप साइज आप जैसा चाहते हो उस जगह शिफ्ट कर दो। और जैसे ही ध्यान आपका खुद की बॉडी की तरफ, अपनी बॉडी की तरफ, अपनी एक्सरसाइज की तरफ, अपनी बॉडी की तरफ शिफ्ट होगा ना, खुद के ऊपर शिफ्ट होगा, वैसे ही आपकी ये पहले वाली विश भी ना बहुत जल्दी मैनिफेस्ट हो जाएगी। ये ट्राई कीजिए आप और इसके बाद आप खुद देखोगे कि कितनी जल्दी आपको रिजल्ट मिल रहा है। आप कितना वेट कर रहे थे, कितना परेशान हो रहे थे, और जबकि ज़रूरत है बस आपको अपना फोकस और एनर्जी दूसरी जगह शिफ्ट करने के लिए। और जैसे ही सारे पावरफुल प्रोसेस डन करने के बाद आप इंतज़ार नहीं करते हो ना उस विश का मैनिफेस्ट होने के लिए, तब वो विश भी ना इंतज़ार नहीं करवाती है आपको आपकी लाइफ में ना मैनिफेस्ट होने के लिए। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.